आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका, the ultimate source of energy on earth, ठीक है, इस पृथ्वी में अल्टीमेट सोर्स एनर्जी का किसका, किसके पास है, ठीक है, किससे आते हैं अल्टीमेट जो एनर्जी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन ए है आपका विंड, मतलब कि वायु से आता है, सन मतलब, मतलब कि सूरज से आते हैं, प्लांट्स पौधे से आते हैं, या फिर एनिमल्स जो है उससे आते हैं, ठीक है। तो देखिए हम, अ, जो सभी के सभी जो आपका एनिमल होता है, ठीक है, सभी के सभी जो हमारे एनिमल होता है, मतलब कि एज ए ह्यूमन बीइंग या फिर जो भी एनिमल है, वो देखिए आपके एनर्जी के लिए, या फिर बोल सकते हैं आपकी फूड, एनर्जी कहाँ से पाते हैं, फूड से पाते हैं। एनर्जी एनिमल कहाँ से पाते हैं, फूड से पाते हैं। और फूड के लिए वो किसके ऊपर आपके, अ, निर्भरशील होता है, देखिए, या फिर अदर्स एनिमल से ऊपर, अदर्स एनिमल के ऊपर ये निर्भरशील होता है, अदर एनिमल के ऊपर, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं प्लांट के ऊपर। मेनली तो प्लांट के ऊपर निर्भर, निर्भरशील है मैक्सिमम जो आपके एनिमल होता है, ठीक है। तो देखिए एनिमल के, एनिमल तो अल्टीमेट एनर्जी नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि एनिमल उसके एनर्जी के लिए कोई अदर्स, अ, प्लांट्स या फिर एनिमल्स के ऊपर निर्भरशील होता है, ठीक है। तो एनिमल ऑप्शन जो है ये कैंसिल हो गया, ठीक है। फिर देखिए प्लांट जो है आपका, प्लांट क्या करते हैं, देखिए प्लांट अपने अंदर, मतलब कि लीव्स के अंदर, हम लोग जानते हैं लीव्स के अंदर क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस चलाते हैं। क्या प्रोसेस चलाते हैं आपका, फोटोसिंथेसिस। हम लोग जानते हैं फोटोसिंथेसिस क्या होता है, ये प्रोसेस फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में, अ, पौधे जो होते हैं ये अपने लिए जो ग्लूकोज जो होता है वो बनाते हैं, ठीक है, मतलब कि खाद्य बनाते हैं अपने लिए, फूड बनाते हैं, ठीक है, पत्ते के अंदर। देखिए उस फूड बनाने के लिए क्या होता है आपका, जरूरी क्या होता है उसके लिए क्लोरोफिल का जरूरी होना जरूरी होता है। क्लोरोफिल जो होता है, क्लोरोफिल, ठीक है, क्लोरोफिल जरूरी होता है, ठीक है, आपके लिए वाटर जरूरी होता है, और जो मेन चीज़ जरूरी होता है वो होता है सनलाइट, ठीक है। सनलाइट के बिना क्या नहीं हो सकता, फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता, ठीक है। मतलब कि हम देख सकते हैं कि जो प्लांट जो है अपने जो फूड बना रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, उसके लिए सनलाइट जरूरी है, ठीक है। तो प्लांट के भी, प्लांट को भी जो एनर्जी, अ, एनिमल प्लांट से पा रहा है और प्लांट जो एनर्जी पा रहा है वो भी किसी और के ऊपर निर्भरशील होता है, ठीक है, मतलब कि सनलाइट के ऊपर निर्भरशील है, ठीक है। तो देखिए प्लांट जो है ये भी अल्टीमेट एनर्जी नहीं हो सकते, अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं हो सकते। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा, साफ साफ बता रही हूँ, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सन।
सन को क्या कहते हैं? प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं ultimate source of energy. Wind भी नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि विंड के ऊपर सब कुछ निर्भर नहीं करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है आपका, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर, सन, सूरज हो गया आपका ultimate source of energy earth के लिए। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।